हेलो बच्चों, तो आपका स्वागत है हमारे YouTube channel studyzonegsk में। तो आप लोग कैसे हैं? हम आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे ही होंगे। तो आप लोगों को पता होगा कि हम आपको पिछले दो लेक्चर में एक नया CHAPTER स्टार्ट किया हूँ, BUILDING PLANNING AND DRAWING। पहले पार्ट में हम उसके इंट्रोडक्शन के बारे में बताया था और आपसे कहा भी था कि आप लोग उसे अच्छे तरीके से उस डाटा को याद कर लें। तथा दूसरे लेक्चर में हम उस पर एक आधारित क्वेश्चन भी बताए थे जो आपके एग्जाम में तीस नंबर का आता है। तो हम आपको जो क्वेश्चन बताए थे यही बताए थे। तो उससे पहले हम आपसे बता दें कि आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक शेयर करें, क्योंकि अब शायद आप लोगों के कॉलेज में पढ़ाई स्टार्ट हो गया है। तो आप लोग जितना जल्दी हो जाए उतना जल्दी आप लोग अपने दोस्तों के पास वीडियो को शेयर करें। और कॉलेज चले गए होंगे आप लोग, तो आप लोग अच्छे से तैयारी करने में जुट जाइए, ठीक है। तो जो हम आपको पिछले पार्ट्स में जो क्वेश्चन बताए थे यही क्वेश्चन था। आप लोग जो जो वीडियो को देखे होंगे अच्छे से उन्हें पता होगा क्या क्वेश्चन था। और हम आपको जब क्वेश्चन बताए थे तो आपको कैसे क्या करना था, प्लान बनाना था, सेक्शनल एलिवेशन बनाना था, फ्रंट व्यू बनाना मतलब फ्रंट एलिवेशन बनाना था, आपको हमने बताया था। देखिए यहाँ पे front elevation, sectional elevation plan बनाया था, तो हमने आपको बताया था किस तरह से क्या करना है, ठीक है, कैसे एल निकालना है, कैसे बी निकालना है। तो आप लोग पिछला पार्ट देखेंगे तभी समझ पाएगा भैया ये वाला लेक्चर। जो, जो लोग पिछला वाला ड्राइंग बनाए होंगे वही लोग इस आज के सेक्शन के ड्राइंग बना पाएंगे, ठीक है, क्योंकि उसी के आधार पर ही बनेगा इसका। देखिए हम आपको पहले प्लान तो बना चुके हैं, आज हम इसका फ्रंट एलिवेशन सिखाएंगे। तो प्लान देखकर ही फ्रंट एलिवेशन बनता है। ये आप सोचेंगे कि पहले फ्रंट एलिवेशन बनाने तो कभी जीवन में संभव नहीं है, ठीक है। तो आप लोग पहले पिछला लेक्चर देखिए तब आज का लेक्चर समझ पाएंगे। तो आप लोग इस क्वेश्चन को एक बार फिर से देख लीजिए, क्योंकि इस क्वेश्चन से ही आपका फ्रंट एलिवेशन तैयार होगा। आपका तो प्लान बन चुका है, क्योंकि आपका जो बनेगा वो क्या बोलते हैं फ्रंट एलिवेशन, तो उसमें हाइट ऑफ स्लैब दिखाई दे, मतलब ज़रूरी पड़ेगा, पैरापीट दिखा ज़रूरी पड़ेगा, थिकनेस ऑफ स्लैब, ये तीनों तो ज़रूरी पड़ता है किसमें, फ्रंट एलिवेशन में, फ्रंट एलिवेशन में। तो हम आज को आप लोगों को आज फ्रंट एलिवेशन बनाना सिखाऊंगा। तो उससे पहले जो हम आपको पिछले लेक्चर में जो उसका प्लान बनाकर दिखाए थे उसका एक बार आप लोग ड्राइंग देख लीजिए। जो लोग बनाए होंगे उन्हें तो पता ही होगा, लेकिन ये आ, लेकिन आप एक बार इसे भी आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। देखिए पिछले लेक्चर में हम आपको यही प्लान बनाकर दिखाए थे और आज इसी प्लान की सहायता से हम इसका फ्रंट एलिवेशन बनाकर सिखाएंगे। तो जो जो लोग बनाए हैं अपने नोटबुक पर प्लान, आज वो लोग अच्छे तरीके से फ्रंट एलिवेशन बनाना सीख जाएंगे। आज जो लोग आज का लेक्चर देख रहे हैं वो प्लीज़ पिछला लेक्चर देख के ही इस लेक्चर को देखें, ठीक है। तो चलिए इन सब बातों को छोड़िए, अब अब हम फ्रंट एलिवेशन कैसे बनाते हैं उसे सीखते हैं। देखिए फ्रंट एलिवेशन बनाने के लिए आपको क्या करना होता है कि जो प्लान बनाए हैं, देखिए प्लान है तो आप इसे सामने देखिए प्लान है, इसे सामने से देखने पर वही होता फ्रंट में सामने एलिवेशन मतलब फ्रंट सामने से देखने पर आपका कैसा दिखेगा घर, वही बनाना है। आप अपने घर को जाइएगा, सामने से देखिएगा कैसा दिखता है। आज उसी तरह से हम बनाएंगे इस प्लान को देखकर कि सामने से देखने पर हमारा घर कैसा दिखाई देगा, ठीक है। तो सामने से देखेंगे तो इसके लिए सबसे पहले क्या करते हैं, जो आउटर लाइन है, देखिए इसका आउटर लाइन इधर है, इधर है, लेफ्ट में आउटर लाइन ये वाला है और राइट में, तो इसका क्या करते हैं हम प्रोजेक्शन खींचते हैं, नीचे की तरफ क्या करते हैं प्रोजेक्शन खींचते हैं, प्रोजेक्शन खींचते हैं। देखिए कैसे खींचते हैं, देखिए हम थोड़ा पर यहाँ पे कर दे रहे हैं, आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा, देखिए दिखाई दे रहा है ना, ठीक है। तो हम कैसे प्रोजेक्शन खींचते हैं उसे देखिए, ये वाला लाइन है ना, देखिए यहाँ पे आप लोग इस लाइन को रखिएगा, देखिए थोड़ा तिरछा बने तो आप लोग उससे ना मतलब उससे ना उसे आप लोग बनाएंगे तो अच्छे से बनेगा। आप लोग अपने देखिए ये प्रोजेक्शन है ना, तो यहाँ पे जब आप प्रोजेक्शन खींचेंगे, देखिए पहले हम पेंसिल से बना पेंसिल से बनाने को सिखा रहे हैं क्योंकि इसे में मिटाने की ज़रूरत ज़्यादा पड़ती है, ठीक है। देखिए पेंसिल से बना रहे हैं, पहले इसका प्रोजेक्शन हम पेंसिल से ले रहे हैं। देखिए यहाँ पे है तो इसका प्रोजेक्शन हम देखिए इस आउटर लाइन का प्रोजेक्शन ले रहे हैं बाबू, देखिए इसका प्रोजेक्शन ये वाला हो गया, दिखाई दे रहा होगा अच्छे से ना, हाँ दिखाई दे रहा है। और फिर इस आउटर लाइन का प्रोजेक्शन लीजिए, देखिए दोनों लाइन प्रोजेक्शन में दिखाई दे रहा है ना, ठीक है। अब क्या करते हैं इसमें इसमें जब प्रोजेक्शन ले लेते हैं तो आप लोग इसे हटा दीजिए, बस इतना। अभी फिर लेंगे इसका प्रोजेक्शन, इतना हो जाएगा ना। तो आप इसके पहले आप अपने घर को सामने से देखिएगा तो जो न्यू बना होता है उसके चारों तरफ आपके घर का पट्टी टाइप होता है, जिसे हम कहते हैं प्लिंथ लेवल। आप बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में पढ़ चुके होंगे प्लिंथ लेवल कितना होता है, पैंतालीस सेंटीमीटर उसकी ऊंचाई होती है। तो आप यहाँ पे एक बेस लाइन खींच लीजिए, सबसे पहले आप बेस लाइन खींच लीजिए, जिससे हम अब स्केच से बनाएंगे। तो बेस लाइन हम यहाँ पे खींच लेते हैं सबसे पहले, दिखाई दे रहा है ना, देखिए सबसे पहले हम क्या करते हैं बेस लाइन खींचते हैं। यह आपके लिए क्या है बेस लाइन। तो कितना होता है प्लिंथ लेवल आपको हम बताए भी थे, 45 सेंटीमीटर लेते हैं। तो 45 को स्केच कितना बताए थे आपको, एक सौ पचास का बताए थे। तो यहाँ पे देखिए 45 भागा पचास, जीरो पॉइंट नौ आ रहा है, जीरो पॉइंट नौ सेंटीमीटर यानी कि नौ एम एम। तो आप लोग लीजिएगा और नौ एम एम क्या कीजिएगा, पॉइंट मार्क कीजिएगा, यहाँ से नौ एम एम का बना दीजिएगा। ये देखिए दिखाई दे रहा है अच्छे से। देखिए तो आप लोगों को पता होगा कि जो आपका प्लिंथ लेवल होता है, आप लोग अपने घर पे देखिएगा चारों तरफ जो आपका बाउंड्री टाइप लगा होता है, जैसे ब्लैक पेंट से अधिकतर पेंट किया जाता है, तो थोड़ा सा बाहर निकला होता है। तो कितना बाहर निकला होता है, आप लोग पाँच एम एम बाहर निकाल लीजिएगा। देखिए इसी तरह से क्या होता है, बाहर निकला होता है। तो ये आपका हो गया क्या, प्लिंथ लेवल तैयार, प्लिंथ लेवल तैयार हो गया। जब ये प्लिंथ लेवल तैयार हो जाता है तो आपको हम क्वेश्चन में बताए थे कि जो हाइट ऑफ स्लैब है तीन दशमलव दो मीटर है। कितना है, तीन दशमलव दो मीटर, यानी देखिए तीन दशमलव दो मीटर है। तो इसे आप सबसे पहले क्या कीजिए, सेंटीमीटर में, तो यानी कि सौ से गुणा कर देंगे तो तीन सौ बीस सेंटीमीटर आपका स्लैब की ऊंचाई है। तो इसे स्केल पे चेंज करेंगे, पचास से भाग देंगे, यानी कि छः दशमलव चार सेंटीमीटर, छः दशमलव चार सेंटीमीटर। देखिए छः दशमलव चार, छः दशमलव चार आया ना, तो छः दशमलव चार क्या कीजिए, इस स्केल पे मानिए और छः दशमलव चार इसी लाइन पे खींच लीजिए। देखिए यहाँ तक आया छः दशमलव चार। देखिए ये छः दशमलव चार आपकी क्या होगी, छत की ऊंचाई। आप यानी कि छत इसी लाइन पे बनाएंगे। तो अब आपको हम बताए थे कि जो छत की मोटाई है यानी कि thickness of slab, slab engineering की भाषा में स्लैब ही कहा जाता है। थिकनेस ऑफ जो छत है वो कितना, बारह सेंटीमीटर है। तो बारह सेंटीमीटर आपकी छत की मोटाई होती है। तो इसे स्केल पे चेंज करेंगे तो जीरो पॉइंट टू फोर यानी कि टू एम एम आ रहा है, तो आप लोग तीन एम एम ले लीजिएगा। कितना, तीन एम एम, जीरो पॉइंट ढाई एम एम आ रहा है लगभग, तो तीन एम एम ले लीजिएगा। तो सबसे पहले इसे क्या कीजिए आप लोग मिला लीजिए। देखिए थोड़ा सा छोटा बड़ा हो गया, तो आप लोग बनाएंगे तो अच्छे से बनेगा। सबसे पहले इसे क्या कीजिए आप लोग मिला लीजिए। ठीक है, मिल गया ना। तो तीन एम एम बनाना है तो तीन एम एम क्या कीजिए यहाँ से ले लीजिए, तीन एम एम बाहर की साइड में, देखिए बाहर की साइड में ले रहे हैं तीन एम एम, तीन एम एम ले लीजिए, तीन एम एम ले लेना है। तो उसके बाद इसे तीन एम एम लेने के बाद क्या होता है, आप लोग जानते हैं कि जो छत आपका होता है कुछ बाहर निकला होता है, चारों तरफ से बाहर निकला निकला होता है। यदि आप गली छोड़े हैं तो, तो बाहर निकला होता है, तो इतना बाहर निकाल लीजिए छत को अपने, आप लोग अपने घर पे देखिएगा। तो इस छत में क्या कर दीजिए आप लोग, कंक्रीटिंग। आपको हम कंक्रीटिंग शुरू से ही बताते आ रहे हैं। ये गिट्टी है, ये क्या बन रहा है आप लोगों को पता है, फ्रंट एलिवेशन बनना। क्या फ्रंट एलिवेशन जो आपको देने वाला है दस नंबर, दस से पंद्रह नंबर। सोचिए कितना आसान है। यदि आप प्लान बना चुके होंगे तो फ्रंट एलिवेशन बनाने में कोई दिक्कत नहीं होगा। देखिए आपका बन गया छत। आप लोग देखिए अपने घर को अभी अच्छे तरह से देख लेंगे कैसे बना है आपका घर। ये बन गया ना। तो आप फिर से यहाँ पे देखिए, इसे इधर पर लाते हैं। ये आपका क्या है, कुर्सी है। कुर्सी है ना जिसपे आप चढ़ते हैं अंदर घर में, घर में प्रवेश करने के लिए जो लगता है आपके बरामदे में। देखिए तो यहाँ से क्या कीजिए आप, देखिए सबसे पहले इसके सीधे पे ला लीजिए अच्छे से। तो यहाँ से इस कुर्सी पे क्या कीजिए, प्रोजेक्शन ले लीजिए। अभी अच्छे से समझ में आएगा आप लोगों को, टेंशन ना लीजिए, आप सिर्फ हमारे साथ बने रहिए। देखिए यहाँ से प्रोजेक्शन लीजिए इस कुर्सी का यहाँ पे, और इसका प्रोजेक्शन लीजिए यहाँ पे। देखिए ये आपका कुर्सी का प्रोजेक्शन हो गया ना। तो आपका कितनी कुर्सी है इसमें, एक लाइन दो लाइन, जितना लाइन इसमें है, देखिए बीच में दो लाइन है तो आपका कुर्सी जो था, देखिए ये आपका जीरो पॉइंट नौ है ना, पॉइंट नौ, तो भागा तीन करेंगे कितना का, पॉइंट तीन तीन एम एम का आएगा, पॉइंट तीन तीन एम एम का, यानी कि पॉइंट तीन तीन एम एम का आएगा। तो तीन तीन एम एम पे दो पॉइंट लगा दीजिए, पॉइंट लग गया दो ना, आपका उसी तरह से एकदम बन जाएगा। देखिए आप सिर्फ देखिए हो गया ना। आप इसी तरह आपका घर होता है, अभी देखिएगा सामने से दिखाई देगा। हो गया इतना ना। इतना बन जाने के बाद आपको क्या करना है, देखिए आप सामने से देख रहे हैं तो ये आपका देखिए ये जो ये दीवार है, दीवार पे क्या है, डॉटेड पॉइंट से दिखाया, यानी कि दीवार यहाँ पे नहीं, यहाँ पे जब यहाँ पे चढ़ेंगे तो दीवार कैसे रहेगा भैया, आप दीवार रहेगा तो चढ़ नहीं पाएंगे घर में। तो देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे सब खाली जगह पूरा है, तो आपको क्या दिखाई दे रहा है, ये दीवार दिखाई दे रहा है ना आपको, सामने से देख रहे हैं तो सामने देखिए, सामने से देख रहे हैं तभी तो फ्रंट एलिवेशन बन रहा है। तो आप सामने से यहाँ पे वाले देखिए, सामने से देखे तो कुर्सी दिखाई दिया, आपने कुर्सी बना लिया। यहाँ पे दीवार नहीं है तो दीवार नहीं है तो यहाँ पे दोनों के, यहाँ पे दोनों दरवाज़ा दिखाई दे रहा है और दीवार दिखाई दे रहा है। क्या दिखाई दे रहा है, सामने से देखने पे पहले कुर्सी देखे, कुर्सी देखने के बाद कुर्सी देखे, फिर आपको दोनों दरवाज़ा दिखाई दे रहा है, फिर आपको दीवार। तो पहले आप क्या कीजिए, दीवार का प्रोजेक्शन ले लीजिए। देखिए यहाँ पे देखिए, सबसे पहले आप क्या करेंगे, दीवार का प्रोजेक्शन लेंगे। क्या करेंगे आप लोग, सबसे पहले दीवार का प्रोजेक्शन लेंगे, यहाँ पे लेंगे। देखिए जहाँ पे लाइन लगा है, ये लाइन लगा है ना, यहाँ से प्रोजेक्शन लेंगे। देखिए दिखाई नहीं दे रहा आप लोगों को, अभी हम दिखाई दे रहा है, देखिए ये है ना। तो यहाँ से आप लोग क्या कीजिए, प्रोजेक्शन लीजिए। देखिए तो सबसे पहले जब आप यहाँ से प्रोजेक्शन लेंगे, देखिए यहाँ समझ गए होंगे। अब यहाँ से इसे नाप लीजिए, कितना है इसे नाप लीजिएगा, फिर इसी पे यहाँ पे नाप के यहाँ पे क्या कीजिएगा आप लोग, प्रोजेक्शन ले लीजिएगा। आप सोच रहे होंगे दीवार इतना मोटा क्यों ना, क्योंकि आप इतना जो छोड़े हैं वह बना है। अब इसके बाद क्या करेंगे, इसका दीवार का प्रोजेक्शन तो ले लिया आप लोग, अब इस दोनों दरवाज़ा जो लगा है दीवार सटा हुआ, तो दरवाजे का प्रोजेक्शन लेंगे। तो चूंकि आप जानते हैं कि जब आप दरवाजे को सामने से देखते हैं तो दरवाजे की ऊंचाई कितना होता है, 210 सेंटीमीटर, 210 होता है। तो यहाँ पे देखिए दो सौ दस भागा पचास, फोर पॉइंट टू सेंटीमीटर आ रहा है, यानी कि फोर पॉइंट टू आ रहा है। तो आप लोग अभी समझेंगे, अच्छे से समझेंगे। देखिए यहाँ से फोर पॉइंट टू पे क्या कीजिए आप लोग पॉइंट लगा लीजिए, तो फोर पॉइंट टू पे पॉइंट लग गया। तो आप लोग क्या कीजिएगा, इसे प्रोजेक्शन ले लीजिएगा, नहीं तो इस वाले लाइन को, नहीं तो इसे नाप लीजिएगा। इसे नाप लेंगे तो और बेटर है। दो, दो सेंटीमीटर का है तो आप लोग इस दीवार, इस दीवार से दो सेंटीमीटर पे पॉइंट लगा लीजिएगा। अब पॉइंट लगाने के बाद तुरंत इसे यहाँ पे मिलाइएगा और इसे इसमें मिला लीजिएगा। और जब दो सेंटीमीटर का ये दरवाज़ा है तो दो सेंटीमीटर का इधर भी बनाएंगे दरवाज़ा, क्योंकि बेडरूम का ही दरवाज़ा तो है। प्रोजेक्शन ले ले बनाएंगे ना तो बहुत अच्छा बनता है, ठीक है। आपका दरवाज़ा बन रहा है, देखिए ये वाला दरवाज़ा और ये वाला दरवाज़ा जो सामने से दिखाई दे, यही दरवाज़ा बन रहा है, ठीक है। देखिए अब क्या करना होता है, जब आप दरवाज़ा आपको बनाना हम सिखाए थे तो इधर क्या किए थे, जो हम पोस्ट हेड बनाए थे उसमें इसमें भी बनाना होता है आपको। ये दोनों तरफ पोस्ट बना देते हैं और ऊपर क्या करते हैं हम हेड बना देते हैं, एक एक एम एम की गैप छोड़कर, और इसे बीच में इसे बना लेते हैं। फिर इसी तरह इसमें भी बनाते हैं। देखिए आप लोग दिखाई दे रहा है ना, ये आपका क्या बन गया दरवाज़ा। अब देखिए आप सामने से एकदम सफाई से देखिएगा, इसी तरह दिखाई देता है आपका घर। दरवाज़ा बन गया। दरवाज़ा बन जाने के बाद आपका जो क्या बोलते हैं वेंटिलेशन, यानी कि जो रोशनदान होता है आपकी छत से 45 सेंटीमीटर नीचे होता है, 45 से 60 सेंटीमीटर लगता है। तो रोशनदान आपका देखिए यही रोशनदान है आपका, तो इसी के सीधाई पे देखिए रोशनदान है, तो यहाँ से प्रोजेक्शन आप लेंगे। इसी पे जब प्लान बनाएंगे, देखिए हम अलग अलग पेज पे बना रहे हैं तो इसलिए हमको प्रोजेक्शन लेने में दिक्कत हो रहा है। आप लोग जब ड्राइंग बुक पे बनाएंगे अपने तो आपको प्रोजेक्शन लेने में किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी। आप लोग समझ रहे होंगे बातों को। तो इसका जब प्रोजेक्शन लेंगे तो 45 सेंटीमीटर नीचे, यानी कि पॉइंट नाइन स्केल पर चेंज कर लीजिएगा। देखिए स्केल पर चेंज करना आप लोग कभी नहीं भूलिएगा, क्या नहीं, कभी नहीं। तो पॉइंट नाइन, पॉइंट नाइन पे पॉइंट नाइन से नीचे देखिए यहाँ से नापिएगा, पॉइंट नाइन पे पॉइंट लगाइए। देखिए अब इसका जब प्रोजेक्शन लेंगे तो प्रोजेक्शन लेने के बाद जब प्रोजेक्शन यहीं पर सपोज किया जा रहा है तो आपको क्या होता है कि सामने से जब आप देखते हैं क्या बोलते हैं रोशनदान को, साठ गुणे पैंतालीस का होता है तो साठ ही वाला पहले दिखाई देता है, तो साठ ही वाला बताए हैं आपको, तो पचास देखिए one point two, one point two आ रहा है, देख लीजिए एक बार फिर से वन पॉइंट टू, तो वन पॉइंट टू इधर खाँच लीजिएगा और अब पॉइंट नाइन इधर, क्योंकि साठ गुणे पैंतालीस का होता है।
और इसे इस तरह से बनाकर इसमें इस तरह से ये आपका हो गया। देखिए बाहर वाला मिटा दीजिएगा, ये आपका होता है रोशनदान, ठीक है। और आपको बनाना है आप खिड़की, तो जो खिड़की बनता है आप आप लोग आप आप लोग घर में देखिएगा तो जो खिड़कियां होती है वो दरवाजे की ऊंचाई तक ही होती है, यानी कि खिड़कियों की ऊंचाई इसी दरवाजे की ऊंचाई तक ही होती है। लेकिन इसमें आपको बनाने से पहले इस खिड़की जो है, इस जो सामने, अब देखिए भैया आप लोग सामने से देख रहे हैं तो एक खिड़की दिखाई दिया, खिड़की बनाएंगे, एक सीढ़ी दिखाई दिया, सीढ़ी बन गया। यहाँ पे दीवार नहीं है तो आपको दोनों दरवाज़ा दिखाई दिया, दोनों दरवाज़ा बना दिए, दीवार दिखाई दिया, दीवार बना दिए, फिर आपको वेंटिलेशन दिखाई दिया, वेंटिलेशन बना दिए। समझ गए होंगे आप लोग बातों को। तो आप खिड़की का जब प्रोजेक्शन लेंगे तो देखिए खिड़की का प्रोजेक्शन कुछ इसी तरह से आएगा। यहाँ पे आ रहा है इसका पॉइंट और इसका पॉइंट कुछ यहाँ पे आ रहा है। तो देखिए जब खिड़की का प्रोजेक्शन लेकर बनाएंगे तो आपको एक सौ बीस गुणे एक सौ बीस का बना बताए थे खिड़की, स्केल पे टू पॉइंट फोर आ रहा है तो टू पॉइंट फोर पे जितना इधर देखिए यहाँ हम दो ही लेकर बनाए थे तो दो इधर ले लेंगे, क्योंकि आप दिखाते वक्त कुछ भी दिखाइए लेकिन उसमें लिखते समय एज्यूमिंग डाटा में आप सब सही लिखा जाता है। देखिए ये आपका खिड़की बन रहा है, तो खिड़की जब बन रहा है तो आपको इसमें भी हेड पोस्ट जो भी होता है इसमें सब दिखाना पड़ता है। खिड़की की डिज़ाइन कुछ आप लोग इस तरह से बना देखिए आपका खिड़की पे जो लिंटल टाइप लगा होता है, बर्जा जिसे कहते हैं, मतलब जो बाहर जो बाहर से देखेंगे तो, तो इस पे जो होता है बारह सेंटीमीटर का ठीक कुछ है इस तरह से बाहर निकला हुआ इसी तरह से बना देते हैं, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया सामने की, आप सामने से देखिए, देखिए आप सामने से देखिए आपको तो खिड़की दिखाई दिया, क्या दिखाई दिया, खिड़की दिखाई दिया, और क्या दिखाई दिया आपको, ये सीढ़ी दिखाई दिया, सीढ़ी बना दीजिए। आपको ये दीवार दरवाज़ा दोनों दिखाई दिया, दीवार दरवाज़ा बन गया, ठीक है। आपको ये रोशनदान दिखाई दिया तो रोशनदान बना दिए, लिंटल तो दिखाई देगा तो लिंटल बन गया, ठीक है। इतना करने के बाद अब आपको क्या बनाना है, जो आपके छतों पर चारों तरफ कमर की ऊंचाई तक की जो दीवार होती है जिसे हम पैरापेट वॉल कहते हैं, आप लोग पढ़े होंगे बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में, तो उसे बनाएंगे। तो कितना आपको हम बताए थे, जो पैरापेट वॉल है उसे साठ से नब्बे सेंटीमीटर लेते हैं, तो हम आपको नब्बे सेंटीमीटर लेकर बना रहे हैं। तो नब्बे देखिए नब्बे को जब आप स्केल पे चेंज करेंगे तो वन पॉइंट एट सेंटीमीटर आ रहा है, तो वन पॉइंट एट क्या करेंगे, इस लाइन इस छत के ऊपर से वन पॉइंट एट सेंटीमीटर इधर नापेंगे और वन पॉइंट एट सेंटीमीटर इधर नापेंगे। इतना करने के बाद आप क्या कीजिएगा, इसे मिला दीजिएगा। देखिए आप लोग सही सीधा मिलाएगा, तो यही होता है आपका क्या होता है पैरापेट वॉल, ठीक है। इतना हो जाने के बाद देखिए जो आपका खिड़कियाँ होती हैं उस खिड़कियों पे छज्जा लगा होता है। देखिए ये आपको बाहर देखेंगे तो बाहर से छज्जा दिखाई, देखिए आप सामने से देख रहे हैं तो जो छज्जा बाहर निकला ये भी छज्जा बाहर दिखाई दे रहा है और ये भी छज्जा बाहर दिखाई दे रहा है। तो जो छज्जा है वो बाहर दिखाई रहा है, एक तो रोशनदान के ऊपर लगा देते हैं, इस तरह से बाहर निकालिएगा और इस तरह से बना दे। और जो खिड़की वाला है इस तरह कीजिएगा, इसके ऊपर इस तरह से इसे छज्जा बना दीजिएगा, ठीक है। क्योंकि छज्जा आपका दिखाई देना जरूरी है, क्योंकि जो बरसात की पानी होती है वो छज्जे पर गिरती है, ना कि खिड़की पर गिरती है। छज्जे पर गिरती है जिसके कारण खिड़की आपका सेफ रहता है, ठीक है। इतना बन जाने के बाद आपका पूरी तरह से फ्रंट एलिवेशन देखिए, ये आपका क्या बनना, फ्रंट एलिवेशन। तो ये आपका पूरी तरह से फ्रंट एलिवेशन, आप लोग राइटिंग पे न जाइएगा, आपको समझने से मतलब फ्रंट एलिवेशन के सम्मुख दृश्य आपको घर सामने से आप कभी भी देखिएगा, आप, आप लोग आप, आप लोग अपने घर से बाहर निकल के देखिए कि हमारा घर कैसा दिखाई दे रहा है, इसी तरह से आपका घर भी दिखाई देता होगा, ठीक है। तो यही आपका होता है फ्रंट एलिवेशन, ठीक है। तो आप क्या करना होता है, इसमें आपको डाटा दिखाना होता है जिससे आपको पूरे दस में दस नंबर मिल जाए। देखिए हम आपको बताए थे कि जो यह प्लिंथ लेवल कितने का है, पैंतालीस सेंटीमीटर का। तो पैंतालीस हमेशा जो होता है ना एग्जैक्ट डाटा दर्शाता है। इतना हो गया ना। अब इतना करने के बाद आपको क्या करना है, ये जो छत की ऊंचाई है, कितना का छत की ऊंचाई रखे थे आप, तीन दशमलव दो मीटर का, ठीक है। और ये लिंटल की मतलब लिंटल का छत की मोटाई, छत की ऊंचाई है, छत की मोटाई जो है बारह सेंटीमीटर। और जो ये पैरापेट है नब्बे सेंटीमीटर, ठीक है। ये आपका पूरी तरह से क्या बनकर तैयार हो गया, क्या बनकर तैयार होगा, फ्रंट एलिवेशन। तो आपको पूरे मिल जाते हैं दस से पंद्रह नंबर, यदि दस नंबर में तो दस नंबर, पंद्रह नंबर पंद्रह। तो आप लोग इसे इसकी बार स्क्रीन शॉट ले लीजिए और अच्छे से अपने ड्राइंग बुक पर, ड्राइंग नोटबुक पर अच्छे से बनाइए, ठीक है। तो अब हम मिलेंगे आपको अगले लेक्चर में, इसका सेक्शनल बनाएंगे कि सेक्शनल कैसे बनता है, सेक्शनल एलिवेशन, जिससे आपका पूरी तरह से तीस नंबर तैयार हो जाता है। देखिए क्वेश्चन इस तरह से पूछता है कि एग्जाम में कभी-कभी क्या होता है कि जो प्लान जो है ये तो हंड्रेड परसेंट बनाना है, क्या हंड्रेड परसेंट आएगा प्लान बनाने के आइडिया, प्लान और फ्रंट एलिवेशन आ गया, यानी कि प्लान जो बनाने को सिखाया था और ये आ गया तो पंद्रह पंद्रह नंबर में आता है, कितना नंबर, पंद्रह पंद्रह नंबर में। और जब क्या होता है कि जब आपको सिर्फ प्लान बनाने का आ गया और सेक्शनल एलिवेशन बनाने का आता है तो प्लान जो होता है वो दस नंबर का आता है, और जो सेक्शनल एलिवेशन आपको दो बनाना होता है वो भी दस दस यानी तो अब तीस होते हैं। और कभी-कभी ऐसा होता है कि प्लान दस नंबर में, सेक्शनल एलिवेशन दस नंबर में, फ्रंट एलिवेशन यानी कि तीनों पार्ट बनाना होता है दस दस नंबर, तीस नंबर से। यदि आप एक क्वेश्चन एग्जाम में नहीं करते हैं तो आपका कॉपी ही नहीं चेक होता है, अर्थात आपका रिजल्ट ही नहीं आएगा, ठीक है। तो आप लोग इस क्वेश्चन को अच्छे तरह से यदि आप कर लेते हैं तो आपका समझिए कि BUILDING DRAWING में पास हो गए, ठीक है। तो ये आपका अच्छी तरह से फ्रंट एलिवेशन तैयार हो जाता है। तो हम आपको क्या कहें कि अगले लेक्चर में जब इसका सेक्शनल एलिवेशन बनाएंगे तो इससे पहले आपको क्या करना होगा, प्लान एंड फ्रंट एलिवेशन अच्छे से सीखना पड़ेगा, अन्यथा आप बना ही नहीं पाएंगे। ठीक है, तो प्लीज़ लो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिए और अधिक से अधिक रिस्पॉन्स दीजिए, जिससे हम अधिक से अधिक अपनी एनर्जी को लगाएं और वीडियो को बनाएं। तो आप लोगों का रिस्पॉन्स दिख ही नहीं रहा है। प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों के पास शेयर करें। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं अब आपको हम नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए thank.